हाई इस्कूल का पूरी तरह से जला है क्या है आप कुछ कहेंगे बिहार सरकार से कहां से आप इसको थोड़ा बढ़िया से किलियर करिएगा क्योंकि लोग बिहार सरकार के बिजली विवाग पर ठोप देना चाहते है ङहां तो बिजली की से लगता है तो सौ रक सर्केट से लगा है है यह सब आप देख सकते हैं यह चांदी है यह चांदी की जो जैवर है वो पुरी गल चुकी है लोगों के घर में गैस भी जली हे क्या बढ़की है गैस तो किसी के घर में गैसे नहीं था गैस ता सिलेंडर है मगर महवी के वज़ा से उसमें से गैसे नहीं है तो क्या सुभी लोग नमस्कार आप देख रहे हैं पटना निव 24 लाइफ आज है हम लोग मदुमनी परखंड के बरवा पंचाइद के वार्ड नमबर छे में मैं आपको बता दूँ कि यहां लगभग 10 घर जल के राख हो चुके हैं और हमारे साथ हैं मदुमनी सीयो इन से भी बात करेंगे कि क्या-क्या राहत मिलेगी और यहां के मुख्या भी है सर सबसे पहले घर जब जलता है तो लोगों को ऐसे लगता है कि क्या मिले और जल्दी से हमारा घर बन जाए जबकि इसकी परकिरिया लंबा होती है हम लोग भी जानते हैं आम लोगों को यह बात पता नहीं होता है तो थोड़ा इसमें क्लियर करें सबसे पहले यह आज की घटना जो है बहुत दुखत घटना है इस पर हम सब सम्वेदना व्यक्त करते हैं सरकार का इसमें जो रासी है वो 19 एर प्याता है और जो पड़ी के साथ जो रासी है नगद और वस्त बेगरा उसके मिलाकर 19 एर प्याता है उस रासी के लिए हम सब जिला से बहुत जल्दी मांग कर रहे हैं कि मिल जा और ताकि सबकों रहात फुरत दे दे और अपने सब विष्यत रुप से जिवन बदित करना सुख नुख नॉर्मली यहां तिरपाल भी मिलता है जो ततकाल सेवा के लिए ततकाल सेवा के लिए तिरपाल सब पलथीन सीट जो विवाग का है वो सब तुरह तुपलोग कराते हैं एक और चीज़ सर काफी दिन पहले भी बहुत लोगों के घर जले हैं हाला कि योगी पट्टी में फतावा पंचायत में जला था वहाँ 19,000 रुपे का चेक मिल गया लेकिन उससे पहले बहुत सारे घर जले हैं जिनको अभी तक लाब नहीं मिले है 19,000 रुपे का चेक मिल गया यह बहुत दुखत घटना है इसके लिए समय नाम व्यक करते हैं यह घर लगभाग साथ ऐसाड़े आठ वजे के करीब में आग लगाया और साथ सर्किट से ही आग लगाया है इसमें दस गर जलके हैं किन का खे जालते हैं इक गिर्जादेवि हैं लच्जमी चौहान हैं और मेस हैं लगभाग thor बहुत गरीबर लोग से मजबूरी करके अपना जीव का अपान करते हैं चीवका परजर्य लों को मजबूरी से ही चलता है दूसरा इनों के पास कोई बेवसर है और घर में कोई नहीं था हला कि देखिए यहां सियो साइब भी उपस्तित हैं इस चीज को मैना करके जाच कर रहे हैं और जल से जल रहात भी जो भी इनकी सामगरी होगी इने दे दी जाएगी चाचा जी आप हमें बताइए कि इस तरह की घटना जो हुई है क्या लग रहा है किस तरह की रहात मिलेगी और आप लोग के तरफ से क्या रहात मिलेगी क्योंकि जन प्रतनिदी भी काफी मायने रखता है ठीक है यह तो बहुत दुखत घटना है और स्रीयों साहिब को भी हम लोग सुचना दिये और ततकाल उपस्तित भी है और थाना से भी जो हमको हेल्फ मिला है वो तकाल पानी का सुब्दा मिला है उसके बाद में बिजली से आग लगा है जो भी होगा जन प्रतनिदी या या आपी सियल स्यों साहिब से हम लोग आगरा करेंगे तुरंत इसको उपलब्त करें एक और बात पूचिक है क्यो सवाल है सर कहीं वियाग लगता है तो विजली का ही नाम क्यों आता है क्या लगता है आपको थोड़ा बढ़िया से किलियर करिएगा क्योंकि लोग या विजरी विण करते हैं कि कहीं ता ब बाएर वगार लूस तो नहीं है मिस्टिरी है या बिजली भाग है उसको सुचना दें कि हाँ यहाँ थोड़ा कर जाच कर ले ता कि यहाँ तार ओर भी अच्छे से केबल वाला यूज करें हाला कि मैं आपको बता दू कि यह बरवा पंचाइद का छे नमर वाड है और यहाँ पर मुख्या जी और सियो साहिब उपस्तित रहें और इस चीज का बकाइदा मौयना करके और जो भी इनका माउजा होगा उन्हें मिलेगा दूसरी चीज मैं आपको बता दू कि यहाँ पर कुछ नहीं लिकला है कुछ ग्रामियों से बात करेंगे देख सकते हैं इनका जो भी खाने पीनी की सामगरी के हैं इनका बिस्तर के हैं सब जल के राख हो चुका है कुछ गाँ वाले हैं जो इधर घर जला है आप लोग आजाईए थोड़ा पास आजाईए चाचा आपको भी घर जला है क्या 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 निकला है कुछ भी समान नहीं निकला है आपको नहीं सोधय करें को रोगों से बात करेंगे आपका भी घर जला है आपका अच्छा आप लोग बताएं इस तरह की खटना काफी आप लोग गाओं वाले एक्टिव हैं तुरांत इस आग पे काभू पाली है क्योंकि चारो तरफ पूस का घर है हाँ हम लोग जोगी आया पूरा गाओं का लोग इकठा जब हुगा तो एक घर में पूरा जल रहा था यहां घूसने पर कोई नहीं काभू पाया फिर बगल साइड से सब लोग पर गया तो बीच में इतना जल गया उतना जल गया बाहरत से सब आदमें कभर कर लिया तब तक तब तक हमारे मुखिया जी भी आ गये उधर से हमारे पूरा जील अपर भी आ गये और सब आद में मील कर जितना जल गया था उतना आई भी आपकर कर लिया बाकी हम लोग बढ़ने नहीं दिया चारों तरफ से इसका कारण है कि सही समय पे सब आदिकारी और यहां के जन प्रतिती उपस्तित हो गए जिसके कारण से लगभग जितने दूर में लगा है दस बारा घर जल के राख हो चुका है और इससे एक इंच भी आगे नहीं बढ़ा है काहिं न काहिं आधिकारीयों का और जनप्रतिनीदियों का इसमें बड़ा योगदान है मैं आपको पता दू कि यहां देख सकते हैं यह गेहूं है इसको थोड़ा नीचे से दिखाईएगा यह पूरा जल चुका है और बेकार हो चुका यह अनाज का यह जो दाना है किसान इसको बहुत मेहनत करता है कमाने के लिए सीचता है और खेत को अपने बच्चे की तरह सजा के समारता है ताकि इस गेहूं को आनाज को खाने मिले लेकिन इस तरह की कई घरों में गेहूं और धान जल चुके हैं कुछ और चीजे मैं आपको दिखा दूँ यहां इस साइड भी इधर भी देख सकते हैं इधर भी एक डेहरी रखा हुआ है यह पलंग है खाट है जो पूरी तरह से यह जल चुका है इनके खाने पीने की जो भी सामगरी है लगबग जल चुका है किसका घर है यह भगंचावा पतिका है वो दिख रहा है वहां पर मतलब इनकी घर की समाने कोई नहीं निगली है इस तरह की घटनाय हो रही है लेकिन समाज में भी एक जागरूपता होनी चाहिए कि आप आपने बिजली का तार लगाते हैं वो सस्ती ना लगा है मजबूत अच्छा केबल लगा है जब वज़े से आए दीन स्पार्क होता है और एक लोगों का घर जल चुका है हाला कि इसमें सरकार सहयोग देता है लेकिन उस सहयोग का क्या करेंगे आपका घर उतने में नहीं बन पाएगा तो आसा करते हैं लोग इससे सीख लेंगे और अपनी घरे की जो तार है वो मन अभी परवपंचाइद के जो मुखिया हैं उनको सब लोगों को कुछ सहयोग रासी देंगे कितना देने वाले हैं अभी सहयोग रासी आप दस लोग सब लोगों को एक एक हजार रुपया काल में रात देने के लिए और आप लोग कह रहे थे और बासोस जो से बन पाएगा जो भ अब यहां जाएगे मेरा मारसी अच्छे से फिर बन जाए फिर मैं कोई जाव तो अपना काम कर सको ताइम लिए अखलाकी देखिए पधार मंत्री योजना के जो है उसके तरह से महीया होता है लेकिन यहां पर आवास महीया नहीं हुआ एक और चीज पूछे गblowing कि बन के गाजö बढ़की है पर गएज तो कि घर में गए सो नहीं था गएकल तका सीलेंडर है कि मगत महुए के वज़ा से मैज़ूरी के वज़ा से उस वीशना यहां का सभी इस बात है prob न कहां से गरीब हो लोग भर पाएंगे सही बात है ना 1250 रुपया का गैस कहां से इस्तिमाल करेंगे इसलिए नसीब अच्छा था और गैस जो था वो खाली रह गया भड़का नहीं और यहां पर आप देख सकते हैं कि सब बितरन हो रहा है लोगों को जो एक एक हजार रुपया है वो लोगों को दिया जा रहा है हाला कि यह बहुत अच्छा काम है ततकाल जो भी जन प्रतिनिदे हैं उन्हें आके स्वयोग करना चाहिए हमारे साथ जिनके घर जल चुके हैं बुरितर से रो रही है चाची सबसे पहले तो आपको बता दे कि घर आपका वापस अब नही बताई यह हां कहां रहा और काज अधर सबसे जाधा वाइस सबसे जयादा है यहां सबसे जिला है सब जल गया है तो लोग रोते जादा अब मुझे यह बताईए कि बहुत सारी आपकी हाँ समान उमारा दिख रहा है साडी ओडी सब जल गया है मारसीटे भी जल गई है यह क्या है यह सब आप देख सकते हैं यह चांदी है यह चांदी की जो जैवर है वो पूरी गल चुकी है और यह भी है अच्छा आप लोग इससे कलेक करिए और जो पॉसिबल हो किसी से मिलिये हो सके कहीं इसका कुछ रास्ता निकल जाए रोने से कु से मैं सर्फुदीन अंसारी पत्ना निवी 24 लाइब के लिए जैहिंद